हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel education teach ashok में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जो है हम आप लोगों को बताएंगे कि प्रत्येक ग्राम पंचायतों में जो तेरह लोगों को नौकरी दी जा रही है जल जीवन मिशन योजना के अंतर्गत, तो फ्रेंड्स देखिए उसमें जो है एक बहुत बड़ा बदलाव अचानक से हुआ है। और फ्रेंड्स इस बदलाव से जो है हर कोई स्तब्ध रह गया है, या यूं कहें कि इस बदलाव से जो है हर कोई चौकन्ना हो गया है। और फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और फ्रेंड्स जो भी पंचायत सहायक हैं वो सब भी जो है इस वीडियो को जरूर देखें। और फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जल जीवन मिशन योजना के अंतर्गत प्रत्येक ग्राम पंचायतों से तेरह लोगों को नौकरी दी जा रही है, जिसमें जो है राजमिस्त्री के तीन पदों पर भर्ती होनी है, पंप ऑपरेटर के दो पदों पर, प्लम्बर के दो पदों पर, मोटर मैकेनिक के दो पदों पर, इलेक्ट्रीशियन के दो पदों पर और साथ ही साथ जो है फिटर के दो पदों पर ये भर्ती होनी है। यानी कि कुल मिलाकर जो है प्रत्येक ग्राम पंचायतों से तेरह लोगों को इस जल जीवन मिशन योजना के अंतर्गत पानी की टंकी जो बनवाई जा रही है उसी में जो है इन लोगों की नौकरी लगाई जा रही है। और देखिए फ्रेंड्स, ये भर्ती कैसे होगी, कैसे जो है आपको पता चलेगा कि ये भर्ती जो है आपके ग्राम पंचायत में हो रही है, उसके बाद जो है इसके लिए क्या-क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगा गया है और फॉर्म इसका कहाँ मिलेगा, फॉर्म के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इन सब टॉपिक पर भी जो है हमने अपने इसी चैनल पर वीडियो बनाया है, तो आप लोग हमारे चैनल पर विजिट करके जाकर देख लीजिएगा। और साथ ही साथ जो है हमने इस टॉपिक पर भी वीडियो बनाया है कि किस ग्राम पंचायत से किस व्यक्ति का किस पद पर सिलेक्शन हुआ है, इस टॉपिक पर भी जो है हमने वीडियो बनाया है, तो आप लोग हमारे इसी चैनल पर विजिट करके जाकर देख सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स वीडियो के मेन पॉइंट पर आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो है दो पद पंप ऑपरेटर के हैं, जिनका काम जो है पानी की टंकी का देख रेख करना है और साथ ही साथ जो है सुबह शाम पानी की टंकी को खोलना और बंद करना है, यही काम जो है पंप ऑपरेटर के द्वारा किया जाएगा। और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि इनके लिए यानी कि पंप ऑपरेटर के लिए एक रूम भी बनवाया जाएगा पानी की टंकी के पास ही, जहां पर जो है उनको हर तरह की सुविधाएं भी दी जाएगी। और फ्रेंड्स इसके साथ में आप लोगों को यह भी बत-, बता दें कि पानी की टंकी की पूरी जिम्मेदारी इन्हीं पंप ऑपरेटरों पर रहेगी। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आप लोगों का एक बात ये भी क्लियर कर दें कि अगर ग्राम पंचायत द्वारा आपका सिलेक्शन इसमें नहीं किया जा रहा है तो इसमें जो है एक प्लस पॉइंट ये भी है कि अगर आपके पास आईटीआई या फिर पॉलिटेक्निक की डिग्री है तो आपका सिलेक्शन जो है प्रधान द्वारा चाह कर भी नहीं रोका जा सकता है। अगर आपके पास आईटीआई या पॉलिटेक्निक की डिग्री है तो ग्राम प्रधान चाहे जितना सोर्स पावर लगा दे, आपका जो है सिलेक्शन होने से इसमें नहीं रुकवा सकता है। अगर फ्रेंड्स आपके पास आईटीआई या पॉलिटेक्निक की डिग्री नहीं है, अगर ग्राम प्रधान आपके फेवर में है तो भी जो है आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। बट फ्रेंड्स अगर ग्राम प्रधान आपका एंटी है, अगर आपके पास आईटीआई या फिर पॉलिटेक्निक की डिग्री है तो आपका जो है सबसे पहले इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, यानी कि आपको जो है इसमें सबसे पहले वरीयता दी जाएगी।
एक बात यहाँ पर आप लोगों को यह भी बता दें कि ये जो जॉब है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है, यानी कि ये जो जॉब है ये संविदा बेसिस जॉब है और इसमें जो है किसी भी तरह का यानी कि जितने भी तेरह पद हैं इन लोगों का कोई फिक्स मानदेय नहीं है। और देखिए फ्रेंड्स, इसी वजह से जो है पंप ऑपरेटरों को किसी ग्राम पंचायत में आठ हज़ार रुपये पर मंथ का मानदेय दिया जा रहा है, किसी ग्राम पंचायत में नौ हज़ार पर मंथ रुपए का मानदेय दिया जा रहा है और किसी किसी ग्राम पंचायत में जो है पंप ऑपरेटरों को दस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है। और फ्रेंड्स, आप लोगों को एक चीज़ ये भी बता दें कि इन तेरह पदों में सबसे बढ़िया और सबसे अच्छा पद जो है पंप ऑपरेटर का ही माना गया है। और आप लोग इसी बात से जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ग्राम पंचायतों में जो पंचायत सहायक यानी कि जो accountant cum data entry operator की भर्ती हुआ था उनका मानदेय जो है केवल और केवल छः हज़ार रुपये पर मंथ है, जो कि फ्रेंड्स ये अपने ग्राम पंचायतों के टॉपर भी रह चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग जो है इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पंचायत सहायकों का मानदेय छः हज़ार रुपये पर मंथ है, लेकिन वहीं पंप ऑपरेटरों का जो मानदेय है आठ हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये पर मंथ है। तो आप सभी को बता दें कि इन तेरह पदों में जो है जो सबसे अच्छा और सबसे बेस्ट पद माना गया है ये है पंप ऑपरेटर का पद, क्योंकि इनका सिलेक्शन जो है आईटीआई या पॉलिटेक्निक के बेस पर भी हो रहा है। अगर आपके पास आईटीआई या पॉलिटेक्निक का डिग्री नहीं है, अगर ग्राम प्रधान आपके फेवर में है, तभी जो है आप लोगों का सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, अगर ग्राम प्रधान आपका सिलेक्शन इसमें होने से रोक रहा है तो इस टॉपिक पर भी जो है हमने वीडियो बनाया है कि आप लोग इसकी शिकायत कहाँ और कैसे करेंगे। और इसके साथ में आप लोगों को ये भी बता दें कि अगर आपको ये चीज़ें चेक करना है कि आपके ग्राम पंचायत में ये सिलेक्शन हो चुका है कि नहीं हुआ है, या अगर हो चुका है तो आपके ग्राम पंचायत में किस व्यक्ति का किस पद पर सिलेक्शन हुआ है, इस टॉपिक पर भी जो है हमने वीडियो बनाया है। या अगर आप लोगों को ये चीज़ें चेक करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमारे चैनल का मेंबरशिप हो जाइए ज्वाइन वाले बटन पर क्लिक करके, और आप लोग जो है अगर मेंबरशिप हो जाते हैं तो वहाँ से जो है आप लोग हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको जिस भी ग्राम पंचायत का जानना है आप लोग वहां पर मैसेज कीजिएगा, हम जो है आप लोगों को चेक करके बता देंगे। तो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को जो है ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग सभी अपने दोस्तों के पास रिलेशनशिप में जरूर शेयर कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।